दोस्तों कि आप इंस्टाग्राम का नेम चेंज ने कर पा रहे हैं नेम चेंज करने पर हर बार आपके सामने ये एरर आ रहा है तो basically इंस्टाग्राम की policy है अगर आपने 40 days के अंदर 2 बार नेम चेंज कर दिया तो 3rd time आप नेम चेंज नहीं कर सकते अब दुबारा से नेम चेंज करने के लिए 40 days वेट करने को बोलना जाता है लेकिन मैं आपको एक ऐसी trick बताऊंगा जिससे आप लिमिट लगने के बाद भी अपना इंस्टाग्राम नेम चेंज कर पाएंगे और don't worry मैं आपको यहापे कोई भी troubleshooting method नहीं बताने वाला कि आप इंस्टाग्राम help center में report करो इंस्टाग्राम को update करो ऐसी trick बताऊंगा जो पूरे YouTube पर तो किया पूरे इंटरनेट पर आपको नहीं मिलेगी तो चलिए देख लेते हैं ऐसी कौन से trick हैं जिससे limit लगने के बाद भी आप इंस्टाग्राम का name change कर सकते हैं तो इसके लिए आपको जरूरत पड़ेगी Facebook app की जी यहां दोस्तों आप Facebook app के जर्ये अपनी Instagram id का name change कर सकते हैं तो बस आपको Facebook app को open कर लेना है then अब आप यहाँ पे 3 line पे क्लिक करेंगे और अभी आपको यहाँ पे setting and privacy पे क्लिक कर देना है यहाँ पर आप setting पे क्लिक करेंगे इसके बाद आपको यहाँ पे account center पे क्लिक कर देना है ठीक है तो अभी आप यहाँ पे profile पे क्लिक करेंगे यहाँ पर आपको name पे क्लिक कर देना है तो अब आपको यहां पर वो name रखना है जो आप Instagram ID में रखना चाहते हैं I know आप सोच रहे होंगे मुझे name Instagram ID में change करना है Facebook ID में change नहीं करना तो रुको मेरे बाई सबर करो आपको सब पता चल जाएगा अगर आप इस Facebook ID में name change नहीं करना चाहते हैं तो आप यहां पर Facebook में एक fake account बना लीजिए और उसमें वोई name रखना जो आप Instagram पर रखना चाहते हैं ठीक है तो इतना करने के बाद आपको Instagram को open कर लेना है इसके बाद आप यहां पर अपनी profile में आएंगे और यहां पर आपको उपर की side 3 line पे click कर देना है इसके बाद आप यहां पर account center पे click करेंगे अभी आपको यहां पर निक्चे के side आ जाना है यहां पर आपको account पे click करना है इसके बाद आपको यहां पर add account के option पे click कर देना है तो अभी आपके सामने दो option आएंगे तो आपको यहां पर first option add facebook account पे click कर देना है तो यहाँ पर आपकी वो Facebook ID detect कर ले जाएगी ठीक है तो बस अब आपको यहाँ पर continue पर क्लिक कर देना है तो अब आपकी यहाँ पर Instagram Facebook की date of birth आ जाएगी इसमें से आपको यहाँ पर किसी को भी select करके continue पर क्लिक कर देना है then yes finish adding पर क्लिक कीजिए तो आपका Facebook account यहाँ पर Instagram के साथ link हो जाएगा ठीक है देख सकते हैं यहाँ पर profile option में भी हमारी Facebook ID show कर रही है तो अब name change करने से पहले मैं आपको यहाँ पर Instagram में दिखा देखता हूं हमारा क्या name show कर रहा है तो अभी आप यहाँ पर Instagram ID में name देख सकते हैं तो बस अब आमें एक और setting करने होगी उसके बाद हमारा यह name change हो जाएगा तो अब आपको यहाँ पर दुबारा से Instagram की setting में आ जाने है यहाँ पर आपको account center पे click करने है इसके बाद आपको यहाँ पर profile पे click कर देने है दन अब आप यहां पर अपनी Facebook ID पर क्लिक करेंगे इसके बाद आपको यहां पर निक्ची की साइड आपकी Facebook ID सो ओरी होगी आप यहां पर क्लिक किजिए तो अब आपके सामने यह सेटिंग आएगी Sync Profile Info तो आपको इस सेटिंग को यहां पर अनेबल कर देना है इसके बाद आपके सामने यह स्क्रीन आ जाएगी यहां पर आप मैने जेवर सेटिंग पर क्लिक करेंगे इसके बाद आपके सामने तीन चार सेटिंग आ जाएगी तो आपको यहां पर नेम की सेटिंग को ओन र तो इतना करने के बाद आप यहां पे बैक आएंगे इसके बाद आपको यहां पे सिंग प्रोफाइल इंफो पे क्लिक कर देना है तो लो जी आपकी सेटिंग ओ चुकी है अब आप अपना इंस्टाग्राम आईडी का नेम चेक किजिए आपका नेम चेंज ओ चुक होगा कर सकते हैं अब आप इंस्टाग्राम से अपनी फेस्बुक आईडी हटा भी देंगे तो भी आपका यह नेम यहां पर चेंज नहीं होने वाला देख सकते हैं मैंने यहां पर अपनी इंस्टाग्राम आईडी फेस्बुक से हटा दिया है फिर भी मेरा नेम यहां पर चेंज नहीं हुआ तो ऐसे करके आप अपने इंस्टाग्राम का नेम चेंज कर सकते हैं तो इस ट्रिक के जरीए आप कितनी बार भी इंस्टाग्राम आईडी का नेम चेंज कर लो कोई भी दिक्कत नहीं है